देखिए, एक शब्द है रियाज। तो इस वीडियो में रियाज को इंग्लिश में क्या बोलते हैं और हिंदी में क्या अर्थ और मतलब होता है, दोनों में जानेंगे। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में शब्द को यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं क्या मतलब होता है रियाज का। देखिए, रियाज का मतलब होता है किसी काम को बार बार करना ताकि आदत या महारत हो जाए, उसी को हम बोलते हैं रियाज। तो क्या मतलब हुआ? मतलब हुआ मश्क, अभ्यास, लगातार मेहनत या परिश्रम, मतलब रियाज। इंग्लिश में रियाज को बोलते हैं practice, putting into practice, exercise, training, drill या drilling, habit, habituation, workout and it मतलब और भी इंग्लिश में इसके शब्द हो सकते हैं रियाज के। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में समझते हैं शब्द को अच्छी तरह से। जैसे बोलेंगे आम बोलचाल में तो इस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे, मैं उनसे कहूँगा कि वो अपना रियाज जारी रखे, मतलब इंग्लिश में I will tell him to continue his practice. तो प्रैक्टिस का मतलब रियाज, अभ्यास। दूसरा एग्जाम्पल, मैंने पूरी जिंदगी इसी का रियाज तो किया है, मतलब इंग्लिश में it is what I have been training for my whole life. तो ट्रेनिंग का मतलब भी रियाज। ठीक है, तो उम्मीद है आपने रियाज शब्द को इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.